हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने चैनल राजनीतिक चौपाल में। हम लोग RO ARO के लिए हिंदी की क्लास चला रहे हैं, आपको भी पता है। बाकी राजनीति विज्ञान में लक्ष्मीकांत की क्लास चल रही है और जीएस पे एमसीक्यू की क्लास चली रही है। आप उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। अब आप लोगों के लिए जीएस में एक कुछ ऐसे भी पार्ट को लेकर चलाया जाएगा जो कि स्पेशली उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा, जैसे कि हिस्ट्री का या फिर कहें तो यूपी स्पेशल का या साइंस वगैरह का हम लोग स्पेशली भी लेकर आएंगे। लेकिन उससे पहले आइए हिंदी की जो कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जो कि बाकी है या रिवीजन हम लोग कर रहे थे उसी में हम लोग आगे चलते हैं। आज फिर हम लोग लेकर आए हैं एक शब्दों के लिए, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो ज्यादा देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास को। पहला प्रश्न है, पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द क्या है? ऑप्शन है आग का दवा करें, वडाग्नि, धीमी आग या जठराग्नि। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जठराग्नि। ठीक है, जठराग्नि यानी पेट की आग। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, जरूरी नहीं है कि वैसे लिख के आए, ऐसे भी लिख के आ सकता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, दिशाएं ही जिनका वस्त्र है उन्हें क्या कहा जाता है? तो दिशाएं ही जिनका वस्त्र है, ऑप्शन है विश्वंभर, दिगंबर, दिक्पाल या पैगंबर। तो दिशाएं ही जिनका वस्त्र है उन्हें दिगंबर कहा जाता है। दिगंबर ये नग्न उसमें रहते हैं, ठीक है, ये जैन धर्म से संबंधित है दिगंबर, और एक होते हैं श्वेतांबर। ठीक है, ये श्वेत वस्त्र धारण करते हैं, श्वेत सफेद आपने देखा होगा, श्वेत वस्त्र धारण करते हैं, ये श्वेतांबर हैं, ठीक, और ये दिगंबर हैं। इतिहास जब पढ़ेंगे आप तो उसमें जानेंगे कि ये कैसे दोनों धर्म, ये संप्रदाय निकले जैन धर्म के अंदर ही, और क्या कारण रहा और क्यों, क्या इनकी विचारधाराओं में अंतर है। हमारा अगला प्रश्न है, आधी रात का समय के लिए एक शब्द कौन सा है? सरवरी, निशा, निशीथ या विवाह। तो आधी रात का समय के लिए निशीथ कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती हो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। खाद्य सामग्री जो रास्ते में यात्रा के समय रास्ते में दी गई हो, जो मम्मी ने आपको टिफिन बॉक्स में बांध कर दिया है कि ले बेटा जा रहा है एग्जाम देने या जा रहा है अपने रूम पर पढ़ाई करने, ये ले जा, ये रास्ते में खा लियो और ये डिब्बा ले जा, इसको वहां पर दोस्तों से बचा कर रखियो और अकेले अकेले खाइयो। ठीक है, तो फिर तुम लोग क्या करते हो कि इसको ले जाते हो, फिर छुपा के रखते हो, खा भी नहीं पाते और इसको खराब कर देते हो, सड़ा देते हो, है ना। तो जो रास्ते में <laughs> दी जाती है, जो पूड़ी और सब्जी, आलू की सब्जी दे दी जाती है भुजिया बनाकर, उसको क्या कहा जाता है? उसको पाथेय कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। अगली बार जब से जब मम्मी घर दें, मम्मी लोग घर में दे खाना, तो बोलना ये पाथेय है। वो पूछेंगे ये क्या होता है, तो बता देना कि ये खाने जो रास्ते में ले जा रहे हैं उसको पाथेय कहते हैं। वह लकड़ी जो कि हवन में जलाई जाती हो या कहें कि हवन में जलाने वाली लकड़ी के लिए कौन सा शब्द है? ऑप्शन है वनकाष्ठ, हवन सामग्री, सूखी लकड़ी या समिधा। तो इसको समिधा कहा जाता है, समिधा कहा जाता है, आप याद रखिएगा, समिधा। ठीक है, रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान जो होता है उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन है पृष्ठभूमि, मंच पृष्ठ, नेपथ्य या गुह्म मंच। इसको नेपथ्य कहा जाता है, जो कि आपके रंगमंच के पर्दे के पीछे जो होती है, ठीक है। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, जिसके सिर पर चंद्र हो उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? इस प्रश्न में आप अगर देखें ध्यान से तो इस प्रश्न में कहीं ना कहीं एग्जामिनर आपकी वर्तनी शुद्धि का भी टेस्ट कर रहा है, ठीक है। आपको पता तो लग गया कि चंद्रशेखर होता है, तो चंद्रशिखर होता है कि चंद्रशेखर होता है? तो ये चंद्रशेखर होता है, ठीक है। चंद्र ग्रहण नहीं होगा, चक्रधर भी नहीं होगा, ठीक है, चंद्रशिखर तो होगा ही नहीं। जो सब कुछ जानता है त्रिकालज्ञ, ज्ञानी, बहुज्ञ, सर्वज्ञ। जो सब कुछ जानता हो उसके लिए एक शब्द है सर्वज्ञ, ठीक है। हमारे अगले प्रश्न पे चलते हैं, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो देखिए हमारा अगला प्रश्न है, जिस स्त्री का पति जीवित है उसको क्या कहते हैं? सधवा, स्नेही, पतिव्रता या विवाहिता। तो जिस स्त्री का पति जीवित है उसे सधवा कहते हैं। इसी का अपोजिट हो जाता है विधवा, ठीक है। यहाँ विलोम आप लिख लीजिए, दिगंबर का विलोम हो गया श्वेतांबर, ठीक है। जो क्षीण न हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? अमिट, अक्षय, अपार या अनंत। तो जो क्षीण ना हो सके, जिसको क्षीण ना हो सके वो हो गया अक्षय। हमारे क्लास में एक दोस्त था जिसका नाम था अक्षय। चलिए, जिसका इलाज ना हो सके इसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? तो जिसका इलाज ना हो सके असाध्य, उसको क्या कहते हैं? इसको साध्य ही नहीं जा सकता, इसको ठीक ही नहीं किया जा सकता, असाध्य है, असाध्य बीमारी हो गई है इनका, इनका बचना मुश्किल है, ठीक। जिसे जीता ना जा सके उसके लिए उपयुक्त शब्द अज्ञेय, दुर्जेय, अजेय, अपराजेय। तो जिसे जीता ना जा सके अजेय, ठीक है, इसको जीता ही नहीं जा सकता है उसको क्या कहते हैं? अजेय कहते हैं। अगला प्रश्न है, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? अप्रत्याशित, प्रत्याशित, अप्रत्याशित, अप्रत्याशित। देखिए यहाँ भी एग्जामिनर आप, एग्जामिनर आपका क्या चेक कर रहा है? तो यहाँ भी वर्तनी शुद्धि चेक कर रहा है। क्या चेक कर रहा है? वर्तनी, ठीक है, साथ साथ ये भी चेक कर रहा है। तो अप्रत्याशित नहीं है, अप्रत्याशित नहीं होगा, अप्रत्याशित होगा, ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति वक्ता, प्रवक्ता, अधिवक्ता, वाचाल, वाचाल, इसका वाचाल का अपोजिट हो जाता है मूक, ठीक है। चलिए अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं। जिसके हृदय पर आघात हुआ हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या है? जिसके हृदय पर आघात हुआ, मर्माहत, मर्माहुत, मर्माहुत, मर्माहित, तो मर्माहत, ठीक है। यहाँ भी वर्तनी का ध्यान रखिएगा, मर्माहत। अगला प्रश्न है, जो अपने पद से हटाया गया हो के लिए एक उपयुक्त शब्द क्या है? पदभ्रष्ट, पदानुगत, पद, पदान्वत या पदच्युत। तो देखिए जो अपने पद से हटाया गया है उसके लिए एक शब्द होगा पदच्युत, ठीक है। Option D is right answer, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है, अनुचर, अनुवर्ती, अनुगामी या निर्गा, निगरानी योग्य। तो निगरानी योग्य नहीं होगा, आपको ही पता है अनुगामी। जो पीछे पीछे चलने वाला है उसको क्या कहते हैं? अनुगामी कहते हैं। जिसकी कोई कीमत ना हो सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है, कीमती, बहुमूल्य, अमूल्य, उपयुक्त में से कोई नहीं। जिसकी कीमत ही ना हो सके, कोई कीमत ना हो सके, अमूल्य। बहुमूल्य तो मतलब बहुत मूल्य, ये नहीं होगा। कीमती मतलब भाई मूल्यवान है, नहीं, अमूल्य, जिसका मूल्य ही आप नहीं लगा सकते हैं वो क्या हो जाएगा? अमूल्य। अगला प्रश्न है, जिसके पेट में मां ने रस्सी या दाम बांध दिया हो उसे क्या कहते हैं? उसको ऑप्शन से दामाद कहेंगे, दाम कहेंगे, दामादितर कहेंगे, दामोदर कहेंगे। तो उसको दामोदर कहेंगे। जिसकी माँ, जिसके पेट में माँ ने रस्सी बांध दी, इसका किसके साथ ऐसा हुआ था आपको पता है? ऐसा हुआ था कृष्ण भगवान के साथ। जब वो बच्चे थे और माँ को अपने बहुत परेशान कर रहे थे तो उनकी माँ ने उनके पेट में रस्सी बांध दी और रस्सी बांध कर ओखली में बांध दी, ठीक है, तो उनको दामोदर कहा गया, ठीक है। दूसरा चीज, थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द मितव्ययी, मिताहारी, मितव्यय, मिताहारी, तो मिताहारी, ठीक है, जो थोड़ा नपा तुला भोजन करे, ठीक है, नपा तुला भोजन करके अपने पढ़ने पर बैठ जाए। चलिए अगला प्रश्न है, जानने की इच्छा रखने वाला के लिए एक शब्द है, जिजीविषा, जिज्ञासा, जिज्ञासु या ज्ञातज्ञ। तो जानने की इच्छा रखने वाले के लिए एक शब्द होगा जिज्ञासु। अगला प्रश्न है, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली। कनिष्ठिका मतलब जिसे आप छोटी उंगली कहते हैं, चिद्दी उंगली जिसे आप कहते हैं, ठीक है, ये हो गया उससे बड़ी, ठीक, ये हो गया सबसे बड़ी, ठीक, और एक होती है इतनी बड़ी, ठीक, ये आपका हाथ और ये हो गया आपका अंगूठा। ये थोड़ा हाथ जो है, मेरी ड्राइंग उतनी अच्छी नहीं है, आप लोग समझ लीजिएगा। इसको क्या कहेंगे? <laughs> तो ये हो गया कनिष्ठिका, ठीक है, और ये हो गया मध्यमा। इस उंगली का पूछ रहा है, यानी रिंग फिंगर के बारे में पूछ रहा है, तो रिंग फिंगर को क्या कहते हैं? अनामिका कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, हम देखते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारा। हमारा अगला प्रश्न है, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? अभावग्रस्त, दीनहीन, अकिंचन, महादीन। तो जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक शब्द होगा अकिंचन। क्लियर? जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, बहु, अवैध पुत्र, कानीन या कुमारी सुत। तो जिसका जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो ये होगा कानीन। यहाँ हम आपको कन्या का मतलब क्लियर कर दें, यानी जिसकी शादीशुदा ना हुई हो, यानी अविवाहित। शादीशुदा की जगह ऐसे लिखिए, इसको एक मिनट इसको हम मिटा देते हैं, इसको यहाँ आप ऐसे लिखिए, अविवाहित महिला से जिसका जन्म हुआ हो, अ, चल जा भैया, अविवाहित, उसके लिए भी कानून होगा, ठीक है। चलिए अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं, देखते हैं हमारा अंतिम प्रश्न क्या है। जिसका जन्म छोटी जात या निचले वर्ण में हुआ हो उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? अंडज है, शूद्र है, अंत्यज है या अक्षुत है। तो अंत्यज जो होता है उसको कहते हैं जिसका जन्म छोटी जाति या निचले वर्ण में हुआ हो। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आशा करते हैं आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, एकदम मन लगा के पढ़िए, फाड़ के आइएगा पेपर। ग्यारह फरवरी को एग्जाम है, एकदम ऐसी तैयारी रखिए कि वहां से आप जब आए तो आप कमेंट करके हमें बताएं कि कैसा रहा एग्जाम। तो बताइए आप कि सर साठ में से हमने पचपन प्लस मारा है, ठीक है, पचपन प्लस मारा है जिसमें चौवन सही है।
ये हम सुनना चाहते हैं कि आप चौवन से पचपन क्वेश्चन सही मार के आइएगा, ठीक है। चलिए बेस्ट ऑफ लक, आप लोग भी मन लगाकर पढ़ाई करते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और दोस्तों को शेयर करिए, फिर कमेंट करके बताइए कि तैयारी कैसी चल रही है, और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलेंगे बहुत जल्द आपसे हम अपने लक्ष्मीकांत की क्लास में, ठीक है। आप लोग आशा करते हैं कि वो भी अच्छे से पढ़ रहे हैं। टिप कॉन्सेप्ट क्लियर करते रहिए, आग लगा के रखिए चारों तरफ। चलिए, जय हिंद, जय भारत।